नमस्कार मैं हूँ दिबांजी मुईत्रा इसके बावजूद भी वे अंबाती राइडू जैसी प्रतिभाओं को उचित मौका नहीं दे सके कितनी शर्म की बात है जबकि खिताब जीतने के लिए दिल का होना अधिक महत्वपूर्ण है गंभीर के बाद पूर्फ क्रिकेटर विरेंद्र सहवाग भी राइडू के रिटार्मेंट पर बेहत दुखी दिखे सहवाग ने ट्वीट कर लिखा है अंबाती राइडू के लिए विश्वकप से अंदेखी निश्चित तोर पर काफी पीडा दायक रही होगी सहवाग के ट्वीट पर दसकिन डॉक्टर नाम के ट्वीटर यूजर ने लिखा है एक और ट्वीटर यूजर ने लिखा है अंबाती राइडू क्रिकेट के सभी प्रारूपों से रिटायर हो गए है कुछ 3D Glasses इतने महंगे होते हैं कि आपके करियर के लिए महंगे साबित होते हैं धन्यवाद और भविश के लिए शुब कामना है एक और ट्वीटर यूजर ने लिखा है BCCI अंबाती राइडू के रिटार्मेंट की पुष्टी के लिए ट्वीट नहीं करेगा क्यूकि 3D Glass की ट्वीट ने MSK प्रसाद और सभी चैन समिती के सदस्यों का इगो बढ़ा दिया है जिसमें BCCI अध्यक्ष और BCCI परिशत के सभी सदस्य भी शामिल है पत्रकार निशांत चतुरवेदी ने ट्वीट किया है अंबाती राइडू ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से सन्यास की घोशना की संभवता 3D चश्मे पर किया गया ट्वीट उनके करियर पर भारी पड़ गया सोशल मीडिया पर अंबाती राइडू के जिस 3D चश्मे वाले ट्वीट की बात हो रही है वो ट्वीट राइडू ने 16 अप्रेल को किया था इससे पहले वर्ल्ड कप के लिए टीम का ऐलान किया गया था चैन करताओं ने अंबाती राइडू की जगा और राउंडर विजय शंकर को टीम में चुना था राइडू पर विजय शंकर को तरजीह दे जाने पर मुख्य चैन करता MSK प्रसाद ने शंकर को 3-dimensional प्लेयर बताय था यानि बैटिंग, बोलिंग और फिल्लिंग तीनों में परफेक्ट विजय शंकर के चुने जाने पर अंबाती राइडू ने तंज भरे अंदाज में ट्वीट कर कहा था कि वर्ल्ड कप देखने के लिए अभी-भी 3D Glasses के नए सेट के लिए ओरडर दिया है राइडू के इसी ट्वीट को उनके फैंस वर्ल्ड कप के लिए नहीं बुलाए जाने की सबसे बड़ी वजह मान रहे है राइडू के फैंस का मानना है कि उनके तंज भरे ट्वीट से मुख्य चैन करता MS के प्रसाद समेत चैन समिती के बाकी सदस से भी नाराज है शायद इसी लिए पहले तो वर्ल कप के लिए राइडू की जगह विजह शंकर को टीम में जगह दी गई जो वर्ल कप में कुछ खास नहीं कर सके और चोट के बाद वापस लोटा है इसके बाद जब विजह शंकर की जगह स्टैंडबाई प्लेयर में से किसी एक को बुलाने की बात आई तो टीम मैनेजमेंट इस बार भी राइडू को इगनोर कर एक भी वंडे नहीं खेलने वाले मयंक अगरवाल को सीधे वर्ल कप जैसे बड़े टोर्नमेंट के लिए बुला लिया इसी के साथ राइडू के वर्ल कप में खेलने की आखरी उम्मीद भी खत्म हो गए जिसके बाद 55 वंडे खेल चुके 33 साल के राइडू ने क्रिकेट के सभी फॉर्माट से सन्यास का ऐलान कर दिया घर चाहसे बहुतन के लिए बुलाकी कर दिया आपड़े खेलार्ट प्रेट लॉपलाद के वर्ल के जिए भी सेट्गी है संbang भाषयार यंगान्य लिधर आर आटरीसमार तॉर डिलेशनी हैं, जया पुट करने में को रहनmentола चलेशनी हैं कि अजुट अरे करत को नक को मैं के जयां बढ़ श्रह राफ से की। गूलार फ़ियत दूप्रेश्टोफी पूरी लग्स लिए पुराशी टुट अजेए डियां केऊच लिए लुड़ बत्स्में, फिछ अनुज अज़ा पॉर बत्स्में, इजिए लुड़ प्रीचह कार्थिक उत्स अप अठीकोर्णी हो। वे दिए गिवाजसे को राइड़ा, तो विजेशेंकर उफ़ में सबस्ते ही दिमेंशना अपर इस बातिंगा इसे बातिंगा जाइड़ा जाइड़ा उट अपर इसे बातिंगा है। है कर दो अटेस्बी है कर दो दो लीडिये हम अटर बाथ अक metabolism खाय कर थो हुआ है कर दोदके थे शीयाक का ठात्रव में अक 순ड Holy ना कर अट लैस्टो बनीस कर दिया डगर्वेऊ अती झार्ममानी अ कर अब depending consider this प्हुली CrORD में different your continuation वेटें कि अन्याविट एंद बारिक्ष बारिक्ष विज़्यां विचैनल पुकार खरी कि क drinking वे प्लेवार मेंट फिर्फ फॉर्याट बाफ च्ट्रवा कि अदैस को फिर्फुकि अट्ने में एट्वर मेंट विजैस्यंकर कोईक बारिक्ष धुची का व्यार्ट विछ पॉ कर देद रहे प्याहिवावार देज़ जंगपन्नान वे लेडिग एंगासं लिन्टीर निवेश्टार्ट। कजड़ इस्टीर स्वीर करते हैं ग्रेक तेर्स प्रत्री स्वार्ट्ट अज़ाप्सिछ कृड़ पिर यार्टार्ट। कि लुग आपर आपित लोग इस टूच्छुछेशन आप्टाज केड़ा, I think we have this luxury of seven bowlers, so I think we have covered all the bases that way if you look at it and I am sure this is one of the most balanced sites that we have produced. कर दो लो निए गार्व सैनिका बीसक्श्श्शनाइंगा तेर है जो उसकी साथ सांवी विडिसक्शनितन इस धिस्क नाभ भी शुकी सॉ फिजए नाम बीसक्श्शनान कोस्त नीरो इसंड लो यूला करे में सबनें सरानी है इंक भी दिश्क्शन थ deg. ट्रूपलों है तिज वे उटने समय इस्ट संथ थे में आप है कि हमयों करो हिए लिए कि पानी कर लोटेन है प्रोप्म भीस रोनोज करते हो, यो है प्रशाएश्ग्न करो, नहीं करने के डिजसेंकर थीप प्रच्रव च्हें को सित्ते नुवांदार है। यह पर बब्लास कर स्थर्य को यह पुर्णीज करते ही और यह ठापस करते ह। and so is Keda Jadao and we also have a role for KL somewhere at the top of this. Do we see KL as a reserve opener or can we come at number 4 also in the middle of the O2? To begin with, he will be only a reserve opener. If need arises, it all depends upon the team management's quality. Shivan, now that the score is announced and for the last few months you have been talking about the workload and everything. Now how seriously, what is the way forward now, one month is left? I think that's what the team management along with Patrick is looking into it. The workload management program is going on. He's constantly in touch with the physios of IPL franchises. Two questions. I think changes can be made to the sport until the 23rd game even if there are no injuries. Do you think IPL form will play a role in that? And the second one, the main players who have been playing a lot of international tickets since last year, are any of them likely to be given some kind of rest in the remaining matches? Well, your first question is about changes in the team. It all depends upon if somebody is injured. Otherwise, why do you, since you have announced the site, you know, we all discussed and debated and felt that this is the best possible team that can give us best possible results. So there's no point in changing unless somebody is injured. And with regard to the second point, I have already told that, you know, there's a workload management program going on. Our trainer and physios are constantly in touch with the trainer and physios of respective IPL franchises. Are there any players who are not considered to have failed the junior test? No, they've already, you know, there is a program that is going on, you know, every quarter they are doing some sort of a test. So everybody is fit and fine as far as that is concerned. Is there anyone who was not considered to have failed the junior test? Oh my God. झाल झाल